अस्सलामुअलैकुम friends, welcome to Deeba's kitchen. आज के इस वीडियो में मैं आपको angoori rasmalai बनाना सिखाऊंगी, वो भी बिल्कुल आसान तरीके से। ये देखिए, बिल्कुल Soft और spongy angoori rasmalai अब आप भी घर पे बना सकते हैं बिल्कुल आसान तरीके से। तो आइए वीडियो को स्टार्ट करते हैं। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। Rasmalai बनाने के लिए सबसे पहले हम छेना बनाएंगे। तो छेना बनाने के लिए मैंने यहाँ पे एक लीटर Milk लिया है। ये फुल फैट Milk है। अब हम इसे पहले बॉयल होने देंगे। जब ये अच्छे से बॉयल हो जाए तब आप गैस को मीडियम पे कर दें और फिर आप इसमें एक नींबू का रस लें और उसमें आप थोड़ा सा गर्म पानी मिलाएं और फिर थोड़ा-थोड़ा करके आप उसे दूध में डाल दें ताकि जो दूध है वो फट जाए और हमारा छेना बनके तैयार हो जाए। तो ये देखिए, दूध हमारा अच्छे से फट गया है, छेना तैयार है। अब आप गैस को बंद कर दें, इसे बहुत देर ना पकाएं, बस फ़ौरन ही गैस बंद कर दें। अब आप एक कोई पतला सा कपड़ा लें और छेने को इस तरह से छान लें। अब हम छेने को एक बार पानी से वॉश कर लेंगे अच्छे से, ताकि जो इसके अंदर नींबू का कसाव है वो निकल जाए। तो आप इसे अच्छे से वॉश कर लें। ये मैंने वॉश कर लिया है। अब मैं इसमें से एक्सेस water निकाल रही हूँ। तो इस तरह से आप चम्मच से प्रेस करके निकालें या फिर आप इस तरह से हाथ से भी करके इसका पानी जो है वो निकाल सकते हैं। अब आप इसके ऊपर कोई पत्थर रख दें या कोई भारी बर्तन, ताकि जो पानी है वो निकल जाए। पाँच से दस मिनट के लिए इसी तरह से छोड़ दें। तब तक हम दूसरा काम कर लेते हैं। यहाँ मैंने एक लीटर Milk लिया है। इसमें हम डालेंगे सैफरॉन थ्रेड। थोड़ा सा सैफरॉन थ्रेड मैं यहाँ पे डाल रही हूँ। अब हम इसे तेज़ आंच पे चढ़ा देंगे और इसी तरह से इसे पकने देंगे जब तक कि ये रिड्यूस होके बिल्कुल हाफ ना हो जाए। ये देखिए, हमारा छेना भी अच्छे से सूख चुका है, मतलब इसका सारा पानी गिर चुका है। अब हम इसमें वन टेबल स्पून cornflour add करेंगे। अगर आपके पास Corn flour नहीं है तो आप इसकी जगह पे मैदा भी ऐड कर सकते हैं। उसके बाद इसे इस तरह से हाथ से स्क्रम्बल करने के बाद आप इसे हथेली से इस तरह से मसल मसल के बिल्कुल चिकना कर लें। ये थोड़ा टाइम कंज्यूमिंग प्रोसेस है, आपको इसे आठ से दस मिनट के लिए इसी तरह से करना है, तभी हमारे rasmalai जो है वो अच्छे से सॉफ्ट बनेगा। तो ये देखिए, ये बिल्कुल छेना हमारा अच्छे से एकदम सॉफ्ट हो गया है। अब आप एक बॉल बना के चेक कर ले, अगर उस पर क्रैक्स नहीं आ रहे हैं तो मतलब बिल्कुल परफेक्ट है, नहीं तो फिर आप इसे कुछ देर और मसल लें। तो ये देखिए, मैं छोटे-छोटे बॉल्स बना रही हूँ क्योंकि मैं आज angoori rasmalai बना रही हूँ, तो उसमें छोटे-छोटे बॉल्स ही होते हैं। तो इसी तरह से आप छेने से सारे बॉल्स बना लें।
सारे बॉल्स बना के मैंने तैयार कर लिए हैं, ये देखिए। अब हम चाशनी तैयार कर लेते हैं। तो एक कढ़ाई में आप थ्री फोर्थ cup sugar डालें, उसमें आप two and half cup water डालकर इसे बॉयल होने दें। जब तक ये बॉयल हो रहा है तब तक हम अपना milk जो हमने चढ़ाया था उसे भी देख लेते हैं। देखिए ये रिड्यूस होने लगा है और इसमें अच्छा सा कलर भी आने लगा है सैफरॉन का धीरे धीरे। अब ये देखिए हमारा चाशनी भी तैयार है। इसे अच्छे से बॉयल होने दीजिए। अब आप इसमें जो हमने angoori rasmalai बनाई थी उसको एक एक करके डालें, क्योंकि हमें पानी का टेम्परेचर बिल्कुल भी लो नहीं करना है। तो एक साथ आप सारा ना डालें, एक एक करके डालें ताकि जो पानी का टेम्परेचर है वो मेंटेन रहे। तो सारे rasmalai मैंने इसमें डाल दिए हैं। अब आप इसे कवर कर दें और आठ से दस मिनट के लिए मीडियम फ्लेम पर इसी तरह से पकने दें। जब तक rasmalai बन रहा है तब तक हम milk को चेक कर लेते हैं। तो ये देखिए ये ऑलमोस्ट हाफ हो चुका है। अब मैं इसमें हाफ टी स्पून छोटी इलायची का पाउडर ऐड कर रही हूँ और मैं यहाँ पे थ्री फोर्थ cup sugar add कर रही हूँ। Sugar की क्वांटिटी आप कम या ज़्यादा कर सकते हैं। Milk हमारा ऑलमोस्ट रेडी है। मैं इसे पाँच मिनट के लिए और पकने दूँगी ताकि ये थोड़ा सा और थिक हो जाए। Rasmalai भी देखिए हमारा तैयार हो चुका है। माशाअल्लाह देखिए rasmalai का साइज़ भी बिल्कुल डबल हो गया है। इसे थोड़ा सा चलाएं, एक दो मिनट और पकाएं, फिर आप इसे बंद कर दें ताकि ये हल्का सा ठंडा हो जाए। तो ये देखिए मैं आपको दिखा देती हूँ कितना सॉफ्ट बना है। देख रहे हैं आप, बिल्कुल soft and spongy rasmalai. ये देखिए हमारा दूध भी रेडी है। अब हम इसमें rasmalai डाल देंगे और इसे पाँच मिनट के लिए इसी तरह से पका लेंगे तेज़ आंच पे। फिर गैस को बंद कर दे और इसे ठंडा होने दे। उसके बाद आप इसे सर्व करें। कम से कम आप इसे पाँच से छः घंटे के लिए ऐसे ही छोड़ दें, उसके बाद सर्व करें। अल्हम्दुलिल्लाह देखिए ये कितना अच्छा लग रहा है। मैं इसके ऊपर बादाम डाली हूँ, आप चाहे तो पिस्ता भी डाल सकते हैं। ये देखिए अंदर से ये कितना सॉफ्ट और स्पॉन्जी बनके तैयार हुआ है। बिल्कुल आसान तरीके से। ये बहुत ही ज़बरदस्त रेसिपी है, आप इस रेसिपी को एक बार ज़रूर ट्राई करें। इंशाअल्लाह दोस्तों जल्दी आपसे फिर मुलाकात होगी एक नई रेसिपी के साथ। तब तक के लिए अल्लाह हाफिज़।